नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है। schoollecturer की बैच की अगली कड़ी में अपन फिर से मिल रहे हैं और इसमें पढ़ने जा रहे हैं अपने, क्योंकि चल रहा था राजपूत मुगल संबंध। राजपूत मुगल संबंध में अब चूंकि अपन पढ़ चुके राणा सांगा, ठीक है, राणा सांगा और बाबर में युद्ध करवा चुके, लड़ चुके और उसको पढ़ चुके। अब उसके बाद में वैसे पढ़ना है अपन को महाराणा प्रताप, मान सिंह। महाराणा प्रताप और मान सिंह दोनों जो है एक क्लास में अपन पढ़ लेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। उससे पहले आपको राज सिंह और राय सिंह ये दोनों आज की क्लास में मैं पढ़ाने वाला हूं। बेहतर तरीके से नोट्स मेकिंग पैटर्न पे ही आपको चीजें मिलने वाली है, लेकिन काफी सारी चीजें अपन इसमें और अच्छे से समझने वाले हैं। क्या संघर्ष के कारण रहे, संघर्ष क्यों रहा, क्या था क्या नहीं, जैसे प्रश्न बनते हैं एग्जाम में उन सभी को अपन कवर करते हुए आगे बढ़ेंगे। चलिए आपका समय ज्यादा नहीं लेते हुए सीधे ही आ जाता हूं मैं अपने क्लास के ऊपर। ठीक है, चलिए सबसे पहले आपको कुछ बेसिक जानकारियां मैं बता दूं। एक तो आज अपन पढ़ने जा रहे हैं राय सिंह, ठीक है, एक पढ़ने जा रहे हैं राज सिंह। देखो एक जैसे मिलते जुलते नाम है लेकिन एक जैसे है नहीं। क्या क्या विशेषताएं हैं? महाराजा राय सिंह कहाँ के थे? बीकानेर के, बीकानेर के शासक थे, ठीक है। बीकानेर में भी इनके पिताजी जो थे वो कल्याणमल के पुत्र थे। ये किसके थे? कल्याणमल के पुत्र। बिल्कुल मैं आपको नोट्स मेकिंग पैटर्न पे लेके चलूंगा। मैं आपको यहाँ पे की पॉइंट बता रहा हूं कि क्या क्या की पॉइंट है जो आपको मुख्य तौर पे याद रखनी है, ठीक है। कल्याणमल के पुत्र थे, इनकी उपाधियों के अंदर इन्हें राजपुताने का कर्ण कहा गया। अच्छा, राय सिंह में ही है ना, राजपुताने का कर्ण कहा गया। इन्होंने राजेंद्र की उपाधि भी धारण की, राजेंद्र की उपाधि भी धारण की, जिसका उल्लेख करमचंद वंशोत्कीर्तन काव्यम के अंदर मिलता है, ठीक है। एक पुस्तक है करमचंद वंशोत्कीर्तन काव्यम, उसके अंदर मिलता है। और बताते हैं कि महाराजा की उपाधि भी धारण की। वैसे यहाँ के जो है महाराजा ही कहलाते थे, तो महाराजा की उपाधि भी धारण की। राजपुताने का कर्ण जो है वो कहा किसने? वो कहा है मुंशी देवी प्रसाद ने। किसने कहा? मुंशी देवी प्रसाद। ये क्या चीजें हैं? ये वो चीजें हैं जो डायरेक्ट प्रश्न पूछी जाती है और उनको सही करना ही है। मैं हमेशा कहता हूं, फिर से कहूंगा, कभी भी गलत प्र-, मतलब भारी प्रश्न गलत होने से विद्यार्थी बाहर नहीं होता है। विद्यार्थी बाहर होता है सरल प्रश्न के गलत होने से। मान लीजिए 100 प्रश्न आए हैं किसी एग्जाम के अंदर, उसमें से 90 प्रश्न थे सरल और 10 थे कठिन। अगर 10 आपने 10 में से आपके ज्यादातर मान लीजिए गलत भी हो गए, फिर भी आप बाहर नहीं होगे, जबकि इसमें से आपके 5 भी गलत हो गए तो बाहर रहने के चांस रहेंगे, क्योंकि ये ज्यादातर के सही होंगे।
इस गणित को जब समझ गए तो समझ लो कि नौकरी तो आपके सामने ही खड़ी है, सिर्फ आपकी ही देरी है। इस चीज को समझना जरूरी है। मुंशी देवी प्रसाद का ध्यान रखना है। और क्या ध्यान रखेंगे आप कि ये किसके समय थे, ठीक है, इनका टाइम पीरियड, तो ये थे अकबर और जहांगीर के समय, अकबर और जहांगीर के समय थे, ठीक है। इन्होंने मुगलों के लिए एक तो काबुल, कंधार और गुजरात विजय की। इसके अलावा इनकी मृत्यु बुरहानपुर में होती है, अंत में दक्षिण में बुरहानपुर में भेज दिया गया था। पांच हजार जात और पांच हजार सवार का मनसब दिया था जहांगीर ने इन्हें। ये कुछ बेसिक जानकारियां जो आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा जूनागढ़ फोर्ट, जूनागढ़ का निर्माण करवाने वाले भी यही है। बाल बोधिनी टीका, ज्योतिष रत्नमाला जैसी पुस्तकें भी लिखी राय सिंह ने, ठीक है। चलिए ये बेसिक जानकारी थोड़ी सी ध्यान में रखनी जरूरी है, तो ये ध्यान में रखनी है। पंद्रह सौ चौहत्तर के अंदर राय सिंह के पिता की मृत्यु होने पर पंद्रह सौ चौहत्तर में इनका राज्याभिषेक हुआ और पंद्रह सौ बहत्तर में जोधपुर के प्रशासक भी रहे। अब विद्यार्थी कहें गुरुजी थे इतनी सारी बोल तो दी जानकारी पर माने इतनी याद नहीं रहे, तो याद नहीं रहे कोई बात नहीं, अपन नोट्स मेकिंग पैटर्न पे भी चल रहे हैं, वहां आपको जो है नोट्स बनाने का मौका मिलेगा, लिखने को मिलेगा। थोड़ी सी जो है मैंने आपको बेसिक जानकारी दी है कि ये चीजें, क्योंकि राजपूत मुगल संबंध पढ़ रहे हैं, प्रश्न बनते ही बनते हैं, तो ये चीजें थोड़ी सी ध्यान रखनी है। अब आते हैं अपन राय सिंह पे। अब राय सिंह पे आएंगे तो सीधी सी बात है कि ये कहाँ के शासक थे, ये मेवाड़ के शासक थे, ठीक है। एक चीज तो ये, इनका औरंगजेब से बड़ा संघर्ष रहा, ठीक है। इन्होंने विजय काट कातू की उपाधि धारण की, विजय काट कातू। इन्होंने टीका दौड़ का आयोजन करवाया। टीका दौड़ एक तरह की शिकार करने की परंपरा होती थी, लेकिन खुद की सीमा में नहीं, सीमा से बाहर, यानी कि कुल मिला के अपनी सीमाओं को बढ़ाना और अपने से बाहर जो राज्य हैं उन पे शक्ति स्थापित करनी यह है। औरंगजेब से इनका बड़ा संघर्ष रहा, लेकिन इससे पहले यह ध्यान रखना है कि शाहजहां ने इन्हें पांच हजार जात और पांच हजार सवार का मनसब दिया था, ठीक है। शाहजहां ने पांच हजार जात और पांच हजार ऐसे लिख देता हूं, ठीक है। ये टीका दौड़ इंपॉर्टेंट है और एक इंपॉर्टेंट है चारुमती। चारुमती के कारण इनके बीच संघर्ष हुआ, वैमनस्य पैदा हुआ किसके, औरंगजेब और राज सिंह के मध्य। चारुमती वाली स्टोरी अभी बताऊंगा मैं आपको। की पॉइंट में ध्यान रखना है किशनगढ़ की चारुमती, बहुत बार सवाल पूछा गया इससे, किशनगढ़ की चारुमती वाला, ठीक है। आज मैं आपको ये हंसिनी और बगुले वाली कहानी मैं आपको सुनाने वाला हूं। यह हंसिनी बगुले वाली कहानी के रूप में ही जाना जाता है, इसको भी ध्यान रखना, इंटरेस्टिंग कहानी है। इसके अलावा क्या ध्यान रखेंगे, इन्होंने राजसमंद झील का निर्माण करवाया, राजसमंद झील का निर्माण करवाया जिसके किनारे राज प्रशस्ति है। इनके पिता का नाम जगत सिंह था, माता का नाम मेड़तनी था। और भी बहुत सारी जानकारियां हैं आप लोगों के लिए जो आपको इसमें ध्यान रखनी है। इन्होंने मतलब देखो, मुगल, सिसोदिया और राठौड़, ये जो संघर्ष था इनके समय था। यानी मुगल तो थे मुस्लिम सत्ता जो थी दिल्ली के अंदर, वो राठौड़ थे अपने जोधपुर वाले और सिसोदिया थे यहाँ के मेवाड़ वाले। अब इस समय 1578 के अंदर जब जमरूद के अंदर जसवंत सिंह जी की मृत्यु हो गई, उसके बाद अजीत सिंह जी को संरक्षण देने वाले मेवाड़ के राज सिंह थे। वीर दुर्गादास राठौड़ और वहां के राठौड़ सामंत यहाँ पे आ गए थे और इनको संरक्षण देने वाले राज सिंह थे। ठीक है, ये ध्यान रखोगे। जब औरंगजेब ने तो कई सारी ऐसी ऐसी घोषणाएं की है, आप मूर्ति तोड़ दो, मंदिर तोड़ दो और जजिया वापस लगा दिया, इन सब का विरोध किया राज सिंह जी ने। उस समय राज सिंह जी ने बड़ी टक्कर दी थी इनको, तो जजिया का विरोध भी इन्होंने किया। हिंदुओं पर लगाए जाने वाला धार्मिक कर था जजिया, ठीक है, जजिया का विरोध किया। इसके अलावा जब मूर्ति तोड़ो घोषणा कर दी थी पंद्रह, ये थी सोलह सौ उनसत्तर के अंदर, तब सोलह सौ उनसत्तर में जब वहां से मूर्तियां लेकर भागे थे गोसाई गोपीनाथ और गोसाई अपने दामोदर, तो उनको शरण देकर फिर अपने कांकरोली के अंदर द्वारकाधीश जी और सिंहाड़ के अंदर नाथ, नाथद्वारा सिंहाड़ के अंदर श्रीनाथ जी की मूर्ति को स्थापित करवाने वाले भी राज सिंह जी थे। इतने सारे फैक्ट जो मैंने आपको बोलकर बताए हैं, आपको भी याद होने चाहिए। यदि सिलेक्शन लेना है तो याद तो करना पड़ेगा। अच्छा मान लीजिए मुझे तो याद नहीं भी हो तो भी चलेगा, लेकिन आप लोगों को याद करने ही करने हैं, क्योंकि जब स्टूडेंट शिक्षक से दो कदम आगे चलेंगे तो मान लीजिए कि हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन है। अब आते हैं अपन अपने नोट्स मेकिंग पैटर्न पे। तो फिर क्योंकि आपके पास में नोट्स भी होने चाहिए, बेहतरीन तरीके से क्लासेस चल रही है, आपकी नियमितता ही आपका सिलेक्शन है, ये बात ध्यान में रखना। अभी ज्योग्राफी के जैसे सिलेक्शन हुए, पॉलिटिकल में हुए थे, तो स्क्रीनशॉट डाले, अगले स्क्रीनशॉट आपके होने चाहिए, इस बात को दिमाग में फीड करके फिर आगे बढ़ना है। चलिए सबसे पहले आते हैं अपन महाराजा राय सिंह और मुगल, यानी कि ये थे कहाँ के। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान होना चाहिए कि ये बीकानेर के थे। कहाँ के थे? बीकानेर। और बीकानेर जोधपुर से ही निकली हुई एक शाखा थी, बीकानेर में भी राठौड़ों का ही वंश साम्राज्य था। ठीक है, जन्म इनका 1541 में और मृत्यु होती है बुरहानपुर के अंदर, दक्षिण के अंदर। ठीक है, बुरहानपुर में मृत्यु होती है 1612 के अंदर। पिता कल्याणमल, माता रत्नावती। ये माता पिता तो वैसे कम पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर, लेकिन ये ध्यान रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो पूछी जाती है वो पूछी जाती है उपाधियां। तो राजपुताने का कर्ण कहा है और राजपुताने का कर्ण कहा किसने है ये पूछ सकते हैं। मैं वापस यहां पे बता देता हूं कि मुंशी देवी प्रसाद ने कहा है। मुंशी देवी प्रसाद ने कहा है। क्यों? क्योंकि इनके समय में पड़ा था अकाल, और अकाल से निजात दिलाने के लिए सभी के लिए सदाव्रत खोले थे इन्होंने। क्या खोले थे?
सदाव्रत यानी खाने पीने से रहने से कोई भी दुखी नहीं हो, तो सदाव्रत खोले थे जहां पे सभी को सुविधाएं मिलेगी, कोई भी भूखा प्यासा नहीं मरेगा। तो ये इतने सारे सदाव्रत खोलने के कारण इन्हें मुंशी देवी प्रसाद ने राजपुताने का कर्ण कहा, इन्हें महाराजा की उपाधि दी गई, इन्हें राजेंद्र की उपाधि दी गई। और ये राजेंद्र की जो उपाधि है इसको भी आपको विशेष रूप से ध्यान में रखना है। क्या ध्यान में रखोगे? करमचंद्र वंशोत्कीर्तन काव्यम के अंदर ये उपाधि देखने को मिलती है। कितना बड़ा है करमचंद्र वंशोत्कीर्तन काव्यम, इसके अंदर राजेंद्र की उपाधि का उल्लेख मिलता है। आने वाले समय में ये प्रश्न पूछा जा सकता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। समकालीन मुगल शासक अकबर भी था और जहांगीर भी था। अकबर और जहांगीर। जहांगीर ने ही बाद में दक्षिण के अभियान के लिए इन्हें भेजा था बुरहानपुर, और वहीं पे जो है इनकी 1612 में मृत्यु होती है। ठीक है, ये सारी चीजें क्या है, फैक्चुअल चीजें हैं जो सीधी सीधी एग्जाम में पूछी जाती है। वैसे स्टोरी तो बहुत लंबी चौड़ी होती है, स्टोरी में तो अपन इनका जन्म करवाएं, जन्म के बाद में बड़े करवाएं, बड़े करवाने के बाद में विवाह करवाएं, विवाह के बाद में लड़ाइयां करवाएं, लड़ाइयां करवाने के बाद में इधर उधर भेजें, सेना भी भेजें साथ में, बहुत सारी स्टोरी तो देखो पूरा इतिहास कहानी है, लेकिन यहाँ पे पूछे जाते हैं फैक्ट जिनको व्यवस्थित तरीके से याद रखना है। तो ये वो मक्खन है जिसको आपको सीधा ही ग्रहण करना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। राजपूत मुगल संबंध के अंदर ही ये जो आप देख पा रहे हो जूनागढ़ फोर्ट है, जिसका निर्माण जूनागढ़ का राव बीका ने करवाया था। लेकिन देखो पुराना किला मारवाड़ी में कहो कर कोई पुरानो हो जाए, मान लो शर्ट पुरानी होगी, वो जूनो है। ठीक है, यानी कि ये जूना है, वास्तव में ये जूना ही है, ये तो कैमरे के सामने दिखता है नया, ठीक है ना। तो ये जूनागढ़ यानी कि ये गढ़ जो है वो जूना है, ठीक है ना। तो इसका निर्माण करवाया 1589 से 1589 से 1594 तक इसका काम चला था और प्रधानमंत्री करमचंद ने करमचंद्र ने इसका काम करवाया था। तो करवाया किसके समय था? राय सिंह के समय। तो पहले निर्माण किसने करवाया था? बीका ने, बाद में करवाया करमचंद ने, यानी कि राय सिंह ने यहाँ पे काम करवाया है। ठीक है, चलिए, अकबर द्वारा राय सिंह को पंद्रह में जोधपुर का प्रशासक नियुक्त किया गया था। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। अब चूंकि मैंने आपको यहाँ पे एक शब्द, एक लाइन कही थी, यदि याद हो कि जोधपुर से ही निकली हुई शाखा है बीकानेर। जोधपुर को उस समय कहते थे मारवाड़, ठीक है, तो बीकानेर वहीं से निकली हुई शाखा है। तो फिर बाद में मालदेव के पुत्र उदय सिंह ने राय सिंह जी से कहा कि देखो अपत भाई भाई रियोड़ो, पहला हूं अपत के आगे रियोड़ो, अच्छा, अब आपने पढ़े भी है नहीं जोधाणो, तो देन की नहीं है कि ये भी घर की बात ही है कि आपके पास भी है तो कोई बात नहीं, ये भी घर की बात है, भाई भाई आपस में बैठ के समझ लेंगे। लेकिन मान लो बाद में आपको प्रशासक से हटाकर और मुगल खुद ही कब्जा कर ले और खालसा घोषित कर दे, इसे अपने कब्जे में ले ले, तब क्या? तब अपने तो पुरखों की इज्जत गई, फिर अपने पास में बचेगा क्या? ऐसी ऐसी बातें कही कुंवर उदय सिंह ने राय सिंह जी से। तो राय सिंह जी ने फिर सिफारिश की आगे मुगल साम्राज्य में कि इसे जो है अपने जोधपुर के प्रशासन इनको ही दे देना चाहिए, उदय सिंह जी को वगैरह, और फिर इनके कहने पर ये उनको दे दिया गया, ऐसा बताते हैं इतिहासकार। ठीक है, ये स्टोरी थी पीछे। चलिए, 1574 में राय सिंह बीकानेर का शासक बना, क्योंकि 1574 में राव कल्याणमल की हो जाती है मृत्यु, उसके बाद में ये बीकानेर का शासक बनता है। अकबर ने राय सिंह को, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ये भी इंपॉर्टेंट है कि अकबर ने राय सिंह को जूनागढ़, शमशाबाद और नूरपुर की जागीर दी। जूनागढ़, शमशाबाद, नूरपुर की जागीर दी है और मुगलों के गुजरात, काबुल और कंधार अभियान का हिस्सा रहा है राय सिंह। ठीक है, ये पूछे जाने वाले प्रश्न, तो ये लिख देना स्पेशली। राय सिंह के प्रधानमंत्री करमचंद्र ने जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया, इस दुर्ग का कब से कब तक ये बता दिया। अच्छा, राजस्थान का पहला ऐसा फोर्ट जिसके अंदर लिफ्ट लगी थी, ठीक है ना। एक तो ये फैक्ट ध्यान में रखना जूनागढ़ के अंदर। एक और क्या ध्यान रखोगे, इसे जमीन का जेवर कहा गया। क्या कहा गया, ये पूछे जाने वाले प्रश्न। जमीन का जेवर, राती घाटी का किला, राती घाटी का किला भी कहते हैं इसे, क्योंकि बीकानेर को राती घाटी कहते हैं, राती घाटी का किला ये कहा गया। अच्छा, अपन कई बार सुनते हैं कोई एड मतलब भूंडियां करनी हो यानी कि नहीं, यानी बुराई करनी होना किसी की, तो क्या धीरे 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 बोल, दीवारों के भी कान होते हैं। और ऐसे तो बहुत सुनते आए, ठीक है, कि दीवारों के भी कान होते हैं, लेकिन इस दुर्ग के बारे में कहा जाता है कि इसकी दीवारें बोलती हैं। क्या कहा जाता है, इसकी दीवारें बोलती है, ये इसके बारे में कहा गया है। तो इसके बारे में कहा है कि बाकी बादल महल वगैरह बहुत सारे हैं अंदर, वो सारी चीजें तो मेन मेन जो चीजें हैं वो ये ध्यान में रखनी है आपको, ठीक है। जूनागढ़ का किला और लिफ्ट लगी थी पहली बार, ये सारी चीजें आपको विशेष रूप से ध्यान में रखनी है। तो ये था आपके राय सिंह वाला पार्ट। अब आ जाते हैं अपन राज सिंह जी पे, मेवाड़ के राज सिंह जी।
पिता जगत सिंह थे, तो पिता जगत सिंह ने जो है मेवाड़ मुगल संधि की मतलब यूं कह सकते हैं कि उसको परे रख के और किले की मरम्मत शुरू की। किले की मरम्मत का उसके अंदर था नहीं प्रावधान, शुरू की, लेकिन इसको व्यवस्थित रूप से करवाया राज सिंह जी ने बाद में। तो राज सिंह जी को जो है इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ा था। बाद में औरंगजेब से संघर्ष वगैरह वो तो हुए, लेकिन शाहजहां ने जो है इन्हें पांच हजार जात और पांच हजार सवार का मनसब दिया था, ये भी ध्यान रखना है। जन्म सोलह सौ उनतीस में, मृत्यु सोलह सौ अस्सी में। महाराणा जगत सिंह इनके, इनके पिता थे और महारानी मेड़तनी जी इनकी माता थी। राज्याभिषेक होता है सोलह सौ बावन के अंदर। उपाधि विजय काटकातु। समकालीन मुगल शासक थे औरंगजेब और शाहजहां। शाहजहां और औरंगजेब ऐसे कर लेना, ठीक है, शाहजहां को ऊपर ले लेना, शाहजहां और औरंगजेब, क्योंकि औरंगजेब मुख्य मतलब विरोध इनका और औरंगजेब का ही हुआ है, इसलिए औरंगजेब को मैंने पहले ले लिया है, ठीक है। चलिए देखो अगली स्लाइड पे आते हैं और अगली स्लाइड पे मैं आपको बहुत सारी चीजें समझाने वाला हूं। औरंगजेब और राज सिंह के मध्य संघर्ष क्यों क्यों रहा? देखो एक तो रहा है चारुमती के कारण। अब देखो चारुमती में समझना, चलिए मैं आपको थोड़ा सा इस स्लाइड पे लेके आ जाता हूं, ब्लैंक स्लाइड पे। संघर्ष का कारण क्या रहा? चारुमती, ठीक है। चारुमती कहां की राजकुमारी थी? किशनगढ़ की। किशनगढ़ की राजकुमारी थी और किशनगढ़ के मान सिंह की बहन थी। अच्छा, ये मान सिंह किशनगढ़ वाला है, ध्यान रखना, मान सिंह की बहन थी, जिसका संबंध मान सिंह ने औरंगजेब के साथ तय कर दिया था, ठीक है। ये है। इससे पहले की बातें ये है कि औरंगजेब और औरंगजेब और राज सिंह जी के मध्य भी ये हुआ कि ये साथ में रहे समझौता करके, लेकिन ऐसा ज्यादा संभव हो नहीं सका क्योंकि दोनों की नीतियां अलग थी। इस समझौते के तहत जो है औरंगजेब ने इनका मनसब बढ़ाकर पांच से छह छह हजार कर दिया था, छह हजार जात और छह हजार सवार का किया। लेकिन जो है राज सिंह जी ने इनके मुगलों के अधीन जो मतलब क्षेत्र थे उन पे आक्रमण करने शुरू कर दिए थे, जिसमें से वागड़ वाला क्षेत्र आ गया, देवलिया, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, गयासपुर, यहाँ पे आक्रमण शुरू कर दिया और यहाँ पे जो है अपना प्रभाव डाला। तो वहां के शासकों ने इनकी अधीनता स्वीकार कर ली, कि इनका प्रभाव स्वीकार कर लिया। तब औरंगजेब दिखती बात है कि विरोध करना ही था और इस तरीके से संघर्ष के बीच इनके बीच में पड़े। चारुमती वाली स्टोरी क्या है कि मानसिंह ने जो इसकी बहन थी चारुमती, इसका जो है विवाह औरंगजेब से तय कर दिया। अब यहाँ की यानी कि मारवाड़ की, मेवाड़ की, राजस्थान की राजकुमारियां जो है मुगलों से विवाह करना पसंद नहीं करती थी, सीधी सी बात है।
इसने चारुमती ने जो है संदेश भिजवाया। अब आजकल तो होते तो व्हाट्सएप कर लेते हैं, फेसबुक मैसेज कर लेते हैं, इंस्टा पे कमेंट कर देते, कहीं से भी संदेश पहुंच जाता। लेकिन इसने दूत के माध्यम से संदेश पहुंचाया और संदेश में ये लिखा कि एक हंसिनी का विवाह जो है बगुले के साथ किया जा रहा है, तो ये कहां तक सही है और आप जो है इस हंसिनी को, इस हंसिनी को इस सिचुएशन से बचाए और मेरा मतलब यहां से ये इनका आग्रह ये था कि मेरा हरण करके यहां से ले जाएं, ठीक है। यानी कि इन्होंने जो है राज सिंह जी को पसंद कर लिया था और उनका वरण कर लिया था। अब इसके बाद में राज सिंह जी को जब ये पता चलती है बात, तो राज सिंह जी जो है यहां से आकर इनको ले जाते हैं, विवाह कर देते हैं। अब ये चीज जो है औरंगजेब को निश्चित बात है कि अखरेगी। अच्छा मान लीजिए आप में से किसी की सगाई किसी के साथ में हुई और दूसरा कोई आके, अभी तो आपकी सगाई तोड़ी नहीं है यानी कि फिक्स ही है, और दूसरा कोई आके उसकी सगाई तो छोड़ो वो विवाह ही कर ले डायरेक्ट, तो फिर क्या बीतेगी? यही बीती थी औरंगजेब पे। तो सीधी सी बात है कि संघर्ष की स्थिति यहाँ पे बन गई थी। तो एक तो संघर्ष का कारण ये था, ठीक है। दूसरे और भी संघर्ष मतलब चलते रहे इनके बीच में संघर्ष। दूसरा क्या था कि औरंगजेब द्वारा पुनः जजिया लगाया गया, जजिया लगाया 1679 के अंदर, ठीक है। इस जजिया का विरोध किया था मेवाड़ के राज सिंह जी ने, ठीक है। राज सिंह जी ने इसकी सारी नीतियों का, औरंगजेब की नीतियां जो खराब नीतियां जितनी भी थी उन सब का विरोध किया था, ठीक है। औरंगजेब के पुत्र अकबर द्वितीय को भी इन्होंने शरण दी थी, जो औरंगजेब के खिलाफत करके यहाँ आ गया था, बगावत करके यहाँ आ गया, तो उस अकबर द्वितीय को भी शरण दी थी औरंगजेब ने, राज सिंह जी ने। इसके अलावा क्या किया था इन्होंने, मारवाड़ के अजीत सिंह को संरक्षण दिया, संरक्षण दिया, तो ये भी एक कारण रहा है और इस कारण इनके मध्य संघर्ष निरंतर चला है। तो इनमें से कुछ भी चीजें पूछी जा सकती है, तो आपको ध्यान रखना है। अभी हाल ही में पिछले कुछ एग्जाम के अंदर एक में बना था प्रश्न कि चारुमती कहाँ की राजकुमारी थी, तो किशनगढ़ की राजकुमारी थी। ये सारी चीजें यदि आप ध्यान से सुन भी लोगे ना तो आपको याद रहेगा, ठीक है। औरंगजेब के समय श्रीनाथ जी की मूर्तियां लेकर भागे गोसाई दामोदर और गोपीनाथ को राज सिंह जी ने शरण दी और उनकी मूर्तियां जो है वो सिंहाड़, वर्तमान में नाथद्वारा कहा जाता है, उस समय सिंहाड़ कहा जाता था, तो वहां श्रीनाथ जी की मूर्ति स्थापित की और कांकरोली में द्वारकाधीश जी की मूर्ति जो है वो स्थापित की। तो यहाँ पे ये मूर्तियां भी स्थापित की। अब उसने क्या है औरंगजेब ने, औरंगजेब जो है तोड़ो फोड़ो अभियान का लीडर रहा था। औरंगजेब ने 1669 के अंदर एक घोषणा की थी कि जितने भी मंदिर हैं, जितनी भी मूर्तियां हैं, उन सबको तोड़ दो, ध्वस्त कर दो। वो मतलब ये एक तरह से कट्टर इस्लाम का तो मतलब था ही समर्थक, लेकिन ये इसकी नीतियां कुछ अलग ही थी, क्योंकि इस्लाम तो देखो सूफीवाद जो था, सूफी जितने भी यानी कि संगीत वगैरह उनको बढ़ावा देते थे, लेकिन ये उनको बढ़ावा नहीं देता था। ये वाद्य और संगीत और उनका विरोधी था। इसको जगाने के लिए, दिखाने के लिए एक बार वहां के संगीतज्ञों ने जो है तानपुरे और इनकी सब यात्रा निकाली, तो ये ऊपर से कहता है कि भैया इतनी गहराई में दफनाना कि वापस आवाज नहीं आ पाए, यानी इसके कोई कान पे जूं भी नहीं रेंगती थी। इसकी नीतियां अलग ही थी। तोड़ो फोड़ो अभियान का लीडर रहा था ये। तो इसने ये घोषणा की थी, इलाहाबाद घोषणा कहते हैं इसको। इसने ये घोषणा की, तब यहाँ के ये जो है मूर्तियां लेकर, अपने इष्ट देवता की मूर्तियां लेकर वहां से भागे थे और फिर ये यहाँ पे स्थापित करवाने का काम राज सिंह जी ने किया है। इन्होंने राजसमंद झील का निर्माण करवाया, गोमती नदी को रोककर राजसमंद झील का निर्माण करवाया और इस झील के उद्घाटन में उस समय छियालीस हजार व्यक्ति इकट्ठे हुए थे। कितने? 46,000। और खर्चा कितना? डेढ़ करोड़ का खर्चा हुआ। उस समय के डेढ़ करोड़ का खर्च हुआ था इसके उद्घाटन के अंदर। अच्छा, है कहां? उदयपुर के दक्षिण में राजसमंद के अंदर। और उस समय इन्होंने एक कस्बा बसाया जिसका नाम था राजनगर, जिसे आज राजसमंद के नाम से जाना जाता है और एकमात्र जिला राजस्थान का जिसे किसी झील के नाम से जाना जाता है। तो राजसमंद झील है, ठीक है। राजसमंद झील के किनारे विश्व की सबसे बड़ी राज प्रशस्ति, विश्व की सबसे बड़ी राज प्रशस्ति है जो काली संगमरमर की 25 पट्टिकाएं इसके ऊपर खुदी हुई है, ठीक है, संगमरमर की। और खुदवाई किसने राज प्रशस्ति? अच्छा, यहां पे ये पेन नहीं दिखेगी आपको, है ना, व्हाइट ले लेते हैं। रणछोड़ भट्ट तेलंग, ये तो दिखेगी, हाँ ये दिख रही है बढ़िया तरीके से। रणछोड़ भट्ट तेलंग, इसने जो है ये 25 काली पट्टिका यहाँ पे खुदवाई। इस झील के किनारे ही घेवर माता का मंदिर है, घेवर माता का मंदिर है, जिन्हें कुंवारी सती कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कुंवारी सती। अब ये ऐसे प्रश्न है जिन्हें ऐसे देखते हैं ना अपन, तो अपन को लगता है ये तो सारे याद है, लेकिन वहां एग्जाम में ये प्रश्न फिर याद नहीं आते हैं, क्योंकि इन्हें बार बार अभ्यास की जरूरत पड़ती है, बार बार पढ़ना पड़ता है, तब जाकर ये चीजें याद होती हैं। यदि यदि ये याद होता है तो बढ़िया ही है। इसकी जो ये उत्तरी पाल है ये नौ चौकी पाल कहलाती है, ठीक है ना। अब ये नौ चौकी पाल से भी प्रश्न बना था, नौ चौकी पाल। कई लोग जो है इसे सरल प्रश्नों की संज्ञा दे देते हैं और कहते हैं ये तो सरल प्रश्न है, सभी में मिलते हैं, लेकिन मैं कहता हूं ये सरल प्रश्न ही गोडे देते हैं, ठीक है ना। ये गलत होते हैं तभी तो। अच्छा, सरल भी तब होगा जब आप पढ़ोगे, आप पढ़ ही नहीं रहे हो तो काय का सरल। और भारी प्रश्न जो है वो बाहर नहीं करता है, बाहर सरल प्रश्न ही करेंगे। आजकल ये ट्रेंड सा चला हुआ है।
और कहते भी वो है जो खुद नहीं पढ़ते हैं, खुद नहीं पढ़ते हैं, घर बैठे पेपर देख के कह देते हैं ये तो सरल प्रश्न है। अब उसको पढ़ो, एग्जाम फेस करो, एग्जाम का प्रेशर फेस करो, उसके बाद में वहां देकर आओ, फिर पता चलेगा कि मेरे सरल में पांच प्रश्न गलत हुए, सात प्रश्न गलत हुए, और फिर पता चला कि वो तो सरल थे। तो इसलिए कभी भी सीखते हो ना तो अपने आप को जीरो मान के सीखो, तभी आप ग्रहण कर पाओगे। यदि आप अपने आप को पहले से हीरो मान के सीखोगे तो आप ग्रहण नहीं कर पाओगे। मैं खुद भी अपने आप को जीरो ही समझता हूं कि मैं तो अभी तक सीख रहा हूं और जब तक चला जाऊंगा यहां से, इस दुनिया से, तब तक सीखता ही रहूंगा, ये चीज पक्की है। क्यों? यदि सीखना है तो अपने आप को जीरो ही मानना पड़ेगा। और इसीलिए कभी भी आप भी सीखते हो तो अपने आप को जीरो मानकर जीरो लेवल से सीखना शुरू करो, तब आप लोगों के लिए बिल्कुल ही ये आसान हो जाएगा कि हाँ जो भी चीज मिल रही है उसमें कुछ ना कुछ सीखने का है। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना। ये सारी चीजें राजसमंद झील से संबंधित है, जो महत्वपूर्ण जितनी चीजें थी मैंने सारी की सारी आपको बता दी है, और राज सिंह जी से संबंधित भी सारी चीजें आपको बता दी है। तो इसी के साथ में आपकी ये क्लास आज ये भी पूरी हुई। अब अगली क्लास में अपन क्या पढ़ेंगे, महाराणा प्रताप पढ़ लेंगे या तो, या राव चंद्रसेन पहले पढ़ लेंगे, राव चंद्रसेन पढ़ लेंगे, फिर एक क्लास में पढ़ लेंगे महाराणा प्रताप और मान सिंह, तो राजपूत मुगल संबंध भी आपके पूरा हो जाएगा। अच्छा, राजपूत मुगल संबंध के बाद में आपके क्या रहेगा सिलेबस के अंदर, एक सेकंड में देख लेता हूं। फिर आपके सिलेबस में राजपूत मुगल संबंध के बाद में अच्छा राजनीतिक जागरूकता, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, राजस्थान में जनजातीय एवं किसान आंदोलन, राजस्थान का एकीकरण, फिर आ जाएंगे आपके कला संस्कृति के यानी लोक देवता लोक देवियां, वो वाले टॉपिक। कोई बात नहीं, ये सारे के सारे आपको मैं याद करवाने वाला हूं। आप तो बस निरंतर और नियमित बने रहें, याद करवाने का काम मेरा है। जितने नियमित और निरंतर रहोगे उतने सिलेक्शन के चांसेस बढ़ते ही चले जाएंगे। तो इसकी कहीं कोई चिंता आपको करने की मतलब चिंता लेनी नहीं है, ठीक है ना, चिंता वो हमारी है। चलिए अपन मिलते हैं साथियों अगली क्लास में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।